हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और आज स्पेशल रेलवे के लिए क्वेश्चन हम लेकर आए हैं और इसमें एक ट्रिक, एक कंसेप्ट आप समझेंगे, उसके बाद आप पंद्रह प्रश्न को बना के रख देंगे। ये सारे प्रश्न दो हज़ार बाईस में, इक्कीस में रेलवे के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो एनटीपीसी ग्रुप डी वाले और एलपी टेक्नीशियन वाले छात्र इस वीडियो को जरूर देखिए। आइए शुरू करते हैं दोस्तों। एवरेज, एवरेज यानी औसत। औसत कहते किसको हैं? दी गई राशि के योगफल में उस राशि के संख्या से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होता है उसको औसत कहते हैं। जैसे अगर मैं कहूं कि एक राशि है पंद्रह और एक राशि है पांच, इसका औसत क्या होगा? आप कहेंगे सर इन दोनों को जोड़िए और कितनी संख्या है, दो संख्या, तो दो से भाग लगाइए। अब जो भागफल आएगा वही औसत होगा। यानी इस राशि में, इस राशि के योग में इस राशि के संख्या से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होगा वही औसत होगा। पंद्रह पांच हुआ बीस, बीस को दो से भाग दिया तो आया भागफल कितना, दस। पंद्रह पांच बीस, बीस को भाग दिया दो से आया दस, इसका मतलब औसत दस है। औसत जो होता है ना वो बीच की चीजें होती है, मिडिल टर्म होता है, समझ लीजिए। यानी दस जो है पंद्रह और पांच के बीच में होगा, जितना वो पांच से दूर होगा उतना ही वो पंद्रह से दूर होगा। कौन? दस, इसलिए वो औसत है। अब जैसे मान लीजिए एक बच्चा दस वर्ष का है, एक बच्चा चौदह वर्ष का है, एक बच्चा बारह वर्ष का है, इसका औसत आयु क्या होगा? तो तीन बच्चा है, तीनों को जोड़िए, तीन से भाग लगाइए, यही औसत होता है। जो भागफल आएगा वही औसत कहलाएगा। यानी कि दी गई राशि के योगफल में उस राशि के संख्या से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होगा उसको औसत कहेंगे। तो आप एक ही कॉन्सेप्ट सीखिए और समझिए। आप जानते हैं कि अगर मैं कहूं कि एक दो तीन चार पांच डॉट डॉट, मान लीजिए यहां से हम चले जाए चले जाएं और कहें कि निन्यानवे तक की संख्या का औसत क्या होगा, एक से लेकर निन्यानवे तक की इतना की औसत क्या होगा, यानी एवरेज क्या होगा, बताइए। एक से निन्यानवे तक के संख्या का औसत क्या होगा? तो आप एक से लेकर निन्यानवे तक जोड़िएगा और जोड़कर जितना आएगा निन्यानवे को संख्या से भाग लगाइएगा, औसत आएगा। लेकिन एक तरीका और है अपने पास कि कोई भी ऐसा सीरीज आ जाए, कोई भी ऐसा सीरीज आ जाए जिसके प्रत्येक दो पद में अंतर समान आ रहा हो, अंतर क्या रहा हो, समान आ रहा हो। देखिए दोनों में अंतर एक का। इस सीरीज का औसत निकालने के लिए बस एक रूल अप्लाई करना है, फर्स्ट प्लस लास्ट बट्टा दो। फर्स्ट में एक है, लास्ट में निन्यानवे है, इनको जोड़ के दो से भाग लगाइए, ये एक सौ हुआ, एक सौ को दो से भाग तो आएगा औसत कितना, पचास। बस आप इसी कॉन्सेप्ट को लेकर आगे चल सकते हैं। अब कोई भी सीरीज बन जाए, चाहे मान लीजिए हमने 20 से दे दिया, 20 है, 21 है, 22 है, 23 है, इसी तरीके से बढ़ते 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 मैं चला गया 60 तक। कहा कि भैया इसका एवरेज बताइए। आप कहेंगे एवरेज कोई बड़ी बात नहीं है, फर्स्ट लास्ट जोड़िए और दूसरे भाग लगाइए, क्योंकि जितने नंबर जोड़ते हैं उतना से ही भाग लगाते हैं। पर इसमें ऐसा इसलिए करते हैं कि प्रत्येक दो पद के बीच का अंतर समान है। 20 21 में अंतर कितना का, एक का, 21 22 में एक का, 22 23 में एक का। फर्स्ट और लास्ट जोड़ दीजिए, 20 प्लस 60 होता है 80, 80 को 2 से भाग देंगे तो एवरेज होगा 40। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा। ये रूल सब पर लागू होगा, ये सभी पर लागू होगा। जरा गौर करिए, मैं अगर आपसे ये कह दूं कि 1 3 5 7 9 डॉट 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 35, इसका एवरेज क्या होगा? क्या ऐसा सीरीज है ये जिसके प्रत्येक दो पद के बीच का अंतर समान है? हाँ, दो का अंतर, हाँ भैया दो का अंतर, दो का अंतर, यानी दो दो का अंतर हो रहा है। एवरेज निकालने का तरीका बस फर्स्ट प्लस लास्ट बट्टा टू, ए का 35 जोड़ दीजिए हो गया 36, इसको दो से भाग दे दिए तो हो गया 18। लीजिए आपका आंसर तैयार है। तो क्या आप ये काम कर सकते हैं? आप ये काम कर सकते हैं, यह बहुत सिंपल है। अब एक बात और याद रखिएगा, आपको पता होगा एक का वर्ग, दो का वर्ग, अगर मान लीजिए इनका औसत निकालना हो, एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग, इनका औसत कैसे निकालेंगे? अगर ये मान लीजिए 20 तक के वर्ग है और इसका औसत निकालना है, आपको एक फॉर्मूला याद होगा कि योग अगर एक से लेकर एक से लेकर कहीं तक का योग निकालना रहता है एन तक का, तो एक फॉर्मूला आप जानते होंगे, n into n plus one into two n plus one, two n plus one बट्टा सिक्स, ये होता है योग के लिए फॉर्मूला। लेकिन 20 तक की संख्या है तो बस 20 से भाग दे देंगे, इसका औसत आ जाएगा। अब n के जगह आप रखेंगे 20, फिर रखेंगे 20 आ एक इक्कीस, 20 दूना चालीस आ एक इकतालीस, बट्टा हुआ ये 20, 20 से 20 कट गया, 21 गुना इकतालीस आंसर होगा। 21 से कम 21 के एक हासिल दो, इक्कीस चौके चौरासी आ दो हो गया छियासी, यानी कि 861 इसका औसत आ गया। मेरे दोस्त आपको पता है कोई सम विषम संख्या रहता है तो उसमें क्या करते हैं, और अगर उसके वर्गों का योग है तो आइए उसको भी समझते हैं। उसको समझना बहुत जरूरी है।
इसको मैंने कर दिया साइड में, और आपको ना ये वाली पीडीएफ के साथ साथ वो सारी पीडीएफ आपको हम दे देंगे। आप इसके लिए maths masti एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। ये जितने भी आप पढ़ेंगे इसके पूरे सोल्यूशन वाली पीडीएफ maths masti एप्लीकेशन पर फ्री नोट्स पीडीएफ वाला सेक्शन में आपको मिल जाएगा। अब एक बात बताइए, आपको ये बात पता है केवल कि दो का वर्ग, चार का वर्ग, छह का वर्ग, dot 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 dot, अगर मान लीजिए कि अठारह तक के वर्गों का योग और अठारह नहीं लिखे हम कह दें कि एन तक के वर्गों का योग क्या होगा, एन तक के वर्गों का योग मतलब हम ये कह रहे हैं कि इसको जोड़िए, तो इसको जोड़िएगा तो क्या आएगा जरा बताइए। तो इसका ना सीधा सा फॉर्मूला आप लगाना, क्या लगाना योग के लिए, एन और उस यहां पर लगाना पहले जो नंबर है वो यानी एन, इससे एक बढ़ाकर, तो एक बढ़ाकर एन प्लस वन, एक और बढ़ाकर यानी एन प्लस दो, अब बट्टा में सिक्स, ये इसका योग होता है। बस यही फॉर्मूला है इसका। यानी अगर मुझे इसका औसत निकालना हो कि कह दे कि भैया दो के वर्ग, चार के वर्ग, छह के वर्ग, है ना, dot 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 बीस तक के वर्ग, इनका एवरेज क्या होगा, हमें कुछ नहीं, बीस तक के वर्ग करके जोड़ना बहुत मुश्किल काम है। आप यही लिखिए, पहला नंबर बीस, बीस से एक बढ़ाइए इक्कीस, एक और बढ़ाइए तो बाईस, अब बट्टा में लिखिएगा छह, ये योग हो गया। और यहां दो से लेकर बीस तक कितनी संख्याएं हैं, आप कहेंगे दस संख्या हैं, क्योंकि सम संख्या लिखा हुआ है तो दस गो है, सम संख्या लिखा हुआ है तो कितना है जी, दस गो है, तो सम संख्या लिखा हुआ है बीस तक तो दस गो है, बस दस से काट दिया, दस दूना बीस, खत्म। अब काट देते हैं दो तिहाई छह, तीन से काट देते हैं सात बार में, बाईस सत्ते होता है एक सौ चौवन, ये हो गया इनका औसत। इसी तरीके से विषम वाला पर भी यही फॉर्मूला लगेगा, यही फॉर्मूला लगेगा विषम वाला पर भी। अब जैसे मान लीजिए आपको विषम वाला के लिए भी बता देते हैं, मान लिया जाए एक का वर्ग है, तीन का वर्ग है, पांच का वर्ग है, dot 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 dot, अगर ये एन तक के वर्ग है, इसका योग वैसे ही निकालिए, एन, एन प्लस वन, फिर एन प्लस दो, समझे, अब बट्टा में सिक्स, बट्टा में सिक्स, तो ये कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल समझते हैं कि एक का वर्ग, तीन का वर्ग, पांच का वर्ग, डॉट डॉट पंद्रह तक के वर्ग का औसत क्या होगा। मतलब मुझे ये कहा जाए कि भैया इसका औसत बताइए तो क्या होगा, हमें क्या करना चाहिए, योग निकालने का यही फॉर्मूला। तो पंद्रह एक बढ़ा दीजिए सोलह, एक और बढ़ाइए तो सत्रह बट्टा छह, योग हो गया। लेकिन ये कितने नंबर है, ये नंबर जानने के लिए खाली विषम संख्या है ना, सिर्फ विषम संख्या, लास्ट वाला में एक जोड़कर आधा कर लीजिए, पंद्रह एक सोलह, सोलह के आधा आठ, बस आठ गो नंबर है ये, ये आठ गो नंबर है। आठ से भाग आठ दूना सोलह, दो तिहाई छह, तीन पचे पंद्रह, सत्रह पचे पचासी हो गया आपका औसत, यानी इन सबका औसत पचासी हो जाएगा। अब एक छोटा सा कंसेप्ट और जानने की जरूरत है।
एक छोटा सा कंसेप्ट क्या जानने की जरूरत है आप जानते हैं। देखिए मैं इसको थोड़ा और बड़ा कर देता हूं, एक सेकंड आगे देखिए। अगर मान लीजिए कोई भी चीजें सम संख्या है, लगातार हो, लगातार का मतलब क्रमागत हो, यानी क्रमागत हो, क्रमागत, क्रमागत अगर होगा तो क्या होगा समझ लीजिए। क्रमागत किसको कहते हैं? लगातार होगा, चाहे वो सम है, चाहे विषम है, चाहे प्राकृतिक संख्या है, लगातार होगा। जैसे एक है, दो है, तीन है, चार है, पा-, पांच है, छह है, ऐसे। तो इसका जो औसत होगा ना वो क्या होगा जानते हैं? दो गो दो गो छांट दीजिए, बीच वाला औसत होगा। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि मिडिल टर्म एवरेज होता है, आ नहीं तो यहां पर सॉरी एक दो तीन गलत लिखा मैंने, एक दो तीन, फिर चार होता है, फिर पांच होता है। अब इसका औसत देखिए, एक का पांच जोड़ के छह, छह को दो से भाग तो एवरेज हो जाएगा बीच वाला के बराबर, यानी एवरेज बीच वाला हो जाता है। क्रमागत जब भी होगा तब बीच वाला एवरेज। अब जैसे बारह है, तेरह है, चौदह है, पंद्रह है, सोलह है। अब देखिए बीच में कौन आ रहा है, दो दो को छांट दीजिए, बीच में चौदह आ रहा है, यही एवरेज हो गया, समझे कि नहीं? बीच वाला एवरेज हो गया। या बारह सोलह जोड़ के देखिए, बारह सोलह अट्ठाईस होता है, दो से भाग लगा दीजिए, बारह सोलह अट्ठाईस दो से भाग लगाइए चौदह, प्रत्येक दो पद में अंतर समान है, यानी यह क्रमागत है। तो क्रमागत जब भी रहेगा तो ऐसा ही होगा, बीच वाला एवरेज होगा। अब मैं आपसे कहूंगा कि दो चार छह आठ दस बारह चौदह, इसका एवरेज क्या होगा? आप कहेंगे तीन इधर से छांटिए, तीन इधर से छांटिए, बीच में कौन हो गया आठ, यानी इसका एवरेज आठ हो गया। इसका एवरेज कौन हो गया, आठ हो गया। अगर मान लीजिए ऐसा है कि आपको कह दे एक दो तीन चार है, पांच है, छह है, इसका औसत क्या होगा? तो कहेंगे तीन गो इधर छंटेगा, तीन गो इधर छंटेगा, तो बीच में कौन बचा? तीन और चार के बीच में होता है साढ़े तीन, बस बीच वाला एवरेज होगा साढ़े तीन होगा। तो ऐसा कोई भी श्रेणी जिसके प्रत्येक दो पद में अंतर समान है उसका मिडिल टर्म एवरेज होता है। तो ये कॉन्सेप्ट से आप सबको हिला देंगे। कैसे हिला देंगे सबको, ये देखिए। चलिए इन पीडीएफ को हम छोड़ देते हैं। अब यहां से हम बढ़ते हैं सवाल पर। बस एक कंसेप्ट आपको याद है, देखिए कैसे सवाल आप बनाएंगे। अभी सवाल यहां पर आपके सामने प्रश्न कहेगा यदि पांच क्रमागत सम संख्या का औसत दस है तो इन पांच संख्याओं का आरोही क्रम व्यवस्थित करने पर मध्य स्थान पर स्थित संख्या कौन होगी? तो दस होगा। हाँ, काहे कि पांच गो क्रमागत है, मान लीजिए A B C D E, और इसका औसत बोला है दस, इसका औसत दस यानी औसत बीच वाला होगा और उसकी वैल्यू दे दिया है। मैंने बोला ना कि क्रमागत होगा तो बीच वाला संख्या औसत कहलाएगा, तो ए बी सी डी पांच क्रमागत होगा, औसत हो गया दस। अब पांच क्रमागत सम संख्या है यानी दस है, दस के बाद सम संख्या बारह, बारह के बाद होता है चौदह, दस से पहले कितना होता है आठ और आठ से पहले होता है छह। ये क्रमागत ही तो है सम संख्या। और इसको अगर कहता है आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर मध्य मध्य स्थान पर स्थित संख्या कौन होगा? आरोही मतलब ऐसे ही बढ़ते क्रम में लिखोगे आप तो छह आठ दस बारह चौदह लिखाएगा, बीच में कौन है? वही है, बीच में जो है वो एवरेज ही होता है, यानी आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगले सवाल पर आइए, ये बात आप जानते हैं तो कितना आसान है। देखिए, सात क्रमागत संख्याओं के एक अनुक्रम पर विचार कीजिए, यदि पहली पांच संख्या का औसत जेड है तो अंतिम तीन संख्या का औसत क्या होगा? पांच क्रमागत, देखिए कहता है सात क्रमागत संख्या के एक अनुक्रम, सात गो है और उसका औसत जेड है, उसका औसत क्या बोला है, रुकिए, सात क्रमागत सम संख्या, सात क्रमागत संख्या के एक अनुक्रम पर विचार कीजिए, यदि पहली पांच संख्या का औसत जेड है, जेड है पांच गो संख्या का, इसका मतलब है कि पीछे होगा इसके दो संख्या, आगे होगा इसके दो संख्या, तब औसत है बीच में जेड। अब इसी तरीके से क्रमागत बोले, क्रमागत संख्या, क्रमागत सम संख्या और क्रमागत विषम संख्या में अलग बात है। क्रमागत सम या विषम होगा तो दो दो करके होगा, दो दो के अंतर पर होगा। लेकिन अगर सीधे क्रमागत संख्या बोल रहा है या प्राकृत संख्या कह रहा है तो वो लगातार होगा, वो एक एक के अंतर पर होगा। अब देखिए, यानी जेड से एक बड़ा ई होगा, जेड से दो बड़ा ये होगा। सवाल कहता है यदि पहली पांच संख्या का औसत जेड है तो अंतिम तीन संख्या का औसत ज्ञात कीजिए। और जबकि इसमें यह कहता है कि सात क्रमागत संख्या के एक अनुक्रम पर विचार कीजिए सात गो का, यदि पहली पांच संख्या का औसत जेड है, सात गो होगा तो इसके बाद एक संख्या दो गो जो और होगा, दो गो और होगा, छठा, इसको दूसरा कलर करते हैं, देखिए कैसा होगा, छठा संख्या और इस सातवां संख्या, इस पर विचार करना है। शुरू के पांच गो का औसत जेड है, यानी पांच गो नंबर में जेड बीच में होगा, सातों पर विचार करना है और अंतिम तीन संख्या का औसत बताना है। अंतिम तीन संख्या का औसत बाबू, अंतिम तीन संख्या का औसत ये तीनों के बीच में यही ना है, इसका मान बताना है। अगर ये जेड है तो एक ज्यादा, जेड प्लस वन, ये कितना जेड प्लस दो, ये कितना जेड प्लस तीन, यानी कि अंतिम तीन संख्या का जो एवरेज होगा वो जेड प्लस तीन होगा। आपका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आया बात समझ में? बहुत बढ़िया से समझ में आया होगा।
कोई भी क्रमागत सम संख्या, विषम संख्या, प्राकृत संख्या होता है, उस सीरीज का बीचे वाला एवरेज होता है मेरे भाई। सवाल देखिए क्या कहता है इस प्रश्न में। प्रश्न का कहना है कि तीन क्रमागत, तीन क्रमागत प्राकृत संख्या, प्राकृत संख्या एक एक करके बढ़ता घटता है, संख्या का औसत जो आरोही क्रम में है के है, तीन गो का औसत के है। यदि संख्या के पहले समूह के तुरंत बाद की दो और क्रमागत संख्याओं को इसमें शामिल कर लिया जाए तो प्राप्त होने वाला नया औसत कितना होगा। तीन गो क्रमागत प्राकृत संख्या का औसत जेड है, तो जेड जो सॉरी के है, तो के जो होगा बीच में होगा, के कहां होगा बीच में, और तीन गो है तो एगो पहले होगा एगो बाद में होगा, यह इसका औसत हो गया। यदि संख्या के पहले समूह के तुरंत बाद की दो और क्रमागत संख्याओं को इसमें शामिल किया जाए, इसी सीरीज में दो गो और शामिल कीजिए, दो गो और शामिल कीजिए। अब कहता है सवाल क्या शामिल किया जाए तो प्राप्त होने वाले नया औसत ज्ञात करिए। तीन गो था, दो गो जोड़े तो पांच गो हुआ, पांच गो में बीच वाला एवरेज होगा, बीच वाला एवरेज होगा यानी यहाँ के था तो ये होगा एक ज्यादा, के प्लस वन होगा, के प्लस वन होगा। अब पीछे आते तो के माइनस वन होता, हमारा आंसर के प्लस वन ऑप्शन बी हो जाएगा। तो क्या आपको ये बात अच्छे तरीके से समझ में आया? क्या आप समझ पाए कितना आसान है ये? सिर्फ आपको एक बात पता है, सिर्फ एक बात पता है कि क्रमागत सम विषम संख्या प्राकृत संख्या में एवरेज जो होगा बीच वाला टर्म होता है। सवाल है यदि पांच प्रेक्षण x x minus one, देखिए इससे एक कम, इससे एक कम, इससे एक कम, इससे एक कम है, फिर इससे एक कम है और माध्य बीस है, तो पहली दो प्रेक्षण का माध्य ज्ञात करिए। कहता है कि इसका औसत क्या है बीस, तो पांच गो है तो एक नंबर, ये दूसरा नंबर, ये तीसरा नंबर, चौथा नंबर, पांचवा नंबर, तो बीच में जो है वही ना औसत होगा जी, क्रमागत है तो ये वाला औसत होगा, और औसत दिया है बीस, यानी x माइनस दो औसत है, जबकि औसत बोला बीस, तो x का मान हो गया बाईस। अब x का मान बाईस हो गया तो x का मान बाईस हो गया तो कहता है पहले दो प्रेक्षण का माध्य, x का मान यहां बाईस हो गया मेरे दोस्त बाईस, तो अगला संख्या है बाईस से एक कम, बाईस से एक कम यानी इक्कीस, तो इन दोनों के बीच एवरेज क्या होगा? एवरेज होगा बाईस और इक्कीस के बीच में, यानी इक्कीस दशमलव पांच हो जाएगा, साढ़े इक्कीस आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। क्या आपको कोई कष्ट है क्या? समझने में कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा मेरे दोस्त। अगले सवाल पर आइए। सवाल है पांच क्रमागत संख्या का औसत पचास है, सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या के गुणनफल तथा चतुर्थ और दूसरी संख्या के गुणनफल का अंतर क्या होगा? सवाल देखिए कितना जबरदस्त है। पांच क्रमागत संख्या का औसत पचास है, इसका मतलब ये पचास होगा बीच में, दो संख्या इसके पीछे होगा और दो संख्या इसके बाद होगा, पचास होगा बीच में।
तब ना पांच संख्या हो गया। सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या के गुणनफल, सबसे बड़ी संख्या तो पांच क्रमागत संख्या है, तो पचास के बाद यहां तो होगा इक्यावन और यहां होगा बावन, पचास से पहले यहां होगा उनचास, उनचास होगा और उनचास से पहले यहां होगा अड़तालीस। कहता है, कहता है सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या के गुणनफल तथा चतुर्थ और दूसरी संख्या के गुणनफल का अंतर। सबसे बड़ी सबसे छोटी का गुणनफल यानी 48 गुना बावन, 48 गुना बावन, उसके बाद कहता है चतुर्थ संख्या एक दो तीन चार इक्यावन, चतुर्थ संख्या इक्यावन और दूसरी संख्या उनचास, दूसरी संख्या उनचास। अब कहता है इसका अंतर बताइए, तो गुना करके घटाना है, अंतर कितना होगा तो देखिए, तो आठ दूना सोलह, छह नौ एकम नौ, छह में से नौ घटाना है यानी सोलह में से नौ गया, छह में से नौ घटाना है, सोलह में से नौ गया यानी यहां पर माइनस तीन, ऑप्शन बी आएगा, ये ज्यादा होगा क्योंकि अड़तालीस गुना बावन है, इक्यावन गुना उनचास है, तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल को देखते हैं। आठ के प्रथम बीस गुणकों का औसत ज्ञात कीजिए। आठ के प्रथम बीस गुणक क्या होगा? आठ एकम आठ पहला गुणक, आठ दूना सोलह दूसरा गुणक, आठ तिरी चौबीस तीसरा गुणक। इसी तरीके से बीसवां गुणक जो होगा बीस से गुना करने पर होगा, पहला में एक से गुना, दूसरा में दो से गुना, तीसरा में तीन से, तो बीसवां गुणज होगा आठ दूना सोलह यानी बीस अठे एक सौ साठ। इसका औसत, तो ये प्रत्येक दो पद के बीच का अंतर समान है, प्रत्येक दो पद के बीच का अंतर समान जा रहा है। फर्स्ट लास्ट जोड़ के दूसरे भाग, आठ प्लस एक सौ साठ बट्टा दो हो गया, यानी एक सौ अड़सठ को आप दो भाग दे रहे हैं, दो अठे सोलह, दो चौके आठ, यानी आपका आंसर चौरासी हो गया जी। बस सिंपल है, अब इतना करने की जरूरत नहीं है। आठ के प्रथम बीस गुणक का औसत कहे तो पहला आठ लिखिए। अब बीसवां गुणक क्या होगा? बीसवां गुणक कहिएगा कि बीस से गुना करने पर एक सौ साठ, इसको दो से भाग, एवरेज हुआ चौरासी। बात इतने करना है और कुछ नहीं करना है। अगला सवाल देखिए, कहता है नौ के प्रथम तीस गुणक का औसत क्या होगा? नौ है, तीसवा गुणक नौ तिया सत्ताईस, दो सौ सत्तर, इसका कहता है औसत, दोनों को जोड़े दो से भाग। चलिए सत्तर और नौ दो सौ, यहां पर हो गया उनासी बट्टा दो, यानी आप यहां भाग लगा दिए, तेरह दूना छब्बीस, शेष बच गया एक, दो नमा अठारह, एक सौ उनचालीस पॉइंट फाइव हो गया। आपका आंसर ऑप्शन सी हो गया। बहुत सिंपल था। देखिए आगे।
कहता है ग्यारह के प्रथम बारह गुणज का औसत क्या होगा? ग्यारह के प्रथम बारह गुणज, तो पहला गुणज ग्यारह और बारहवा गुणज, तो बारह से गुना कर दीजिए, तो बारह से गुना करिए, बारह एकम बारह के दो और बारह एकम बारह और एक तेरह, एक सौ बत्तीस। इसको पहला गुणज ई है, बारहवा गुणज, इन दोनों को जोड़ दिए, इसका औसत दो से जोड़ के भाग निकालिए, दो से भाग दीजिए, तो यहां पर एक सौ बत्तीस सा एक, एक सौ हो गया कितना, तैतालीस, इसको दो से भाग, दो सते चौदह, तीन आया एक बार में, दो बच गया, एक बच गया, तो यहां पर आप भाग लगा सकते हैं, एक बच गया तो पांच, इकहत्तर पॉइंट फाइव आपका आंसर ऑप्शन सी। लीजिए, कितना आसान है ये, आसान है भाई। कहता है कि पांच क्रमागत संख्या का औसत दस है, तो बीच वाली संख्या कौन सी होगी? पांच क्रमागत संख्या का औसत दस है, तो बीच वाली संख्या कौन होगी? बीच वाली संख्या देखो दस होगी। पांच क्रमागत संख्या का औसत दस, एक दो तीन चार पांच, इसका औसत दस है, बीच में होगा क्या दस, तो इसका पूछता है बीच की संख्या, तो बीचे में ना दस, ऑप्शन ए आपका आंसर है। क्रमागत सम संख्या विषम संख्या पर सवाल है, कितना आसान। पांच क्रमागत संख्याओं का औसत पचास है, सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या के गुणनफल तथा चतुर्थ और दूसरी संख्या के गुणनफल का अंतर, तो ये तो बनाए हुए हैं, ऑप्शन बी इसका आंसर होता है। गलती से ये सवाल रिपीट है। पहली दस प्राकृत संख्या के वर्गों का माध्य ज्ञात कीजिए, यानी औसत। पहली दस प्राकृत संख्या के वर्गों का माध्य, प्राकृत संख्या के वर्गों का माध्य, यानी एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग, दस को बोला दस के वर्ग, इन सब का औसत पूछा है। इसका औसत पूछा है, इसका औसत के लिए हमने आपसे कहा पहले योग निकालिए, तो योग के लिए formula n into n plus one into two n plus one बट्टा सिक्स, ये योग के लिए है, लेकिन जितने नंबर है उतना से भाग दे दीजिए, औसत हो जाएगा। यानी एन प्लस वन पहले, यानी दस प्लस एक ग्यारह, और फिर दस दूना बीस है एक इक्कीस, बट्टा में बचा छः, तीन से काट दिया दो बार में, तीन से काट दिया सात बार में, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सतहत्तर बटा दो, आपका आंसर हो गया ऑप्शन डी। बहुत बढ़िया, आ रहा है बात समझ में? हाँ आइए, पहली दस विषम प्राकृत संख्या का माध्य ज्ञात कीजिए। पहली दस गो, दस गो है यानी कहां तक जाएगा, एक का वर्ग, पहली दस विषम प्राकृत संख्या, पहली दस विषम प्राकृत संख्या बोला बाबू, वर्ग नहीं बोला है, तो पहला दस गो विषम संख्या का औसत दस होगा। पहला दस गो विषम संख्या का औसत पहली दस विषम प्राकृतिक संख्या का माध्य जो है यानी औसत दस एगो होगा। कैसे? देखिए, मान लीजिए हम तीन गो विषम संख्या कहें तो एक तीन पांच, यही तीन गो विषम संख्या है ना, इसका औसत ये देखिए ना तीन होगा। अगर मान लो चार गो विषम संख्या तो एक तीन पांच सात हो गया, इसका औसत कितना होगा? तो चार होगा। देखिए कैसे, सात पांच बारह, बारह तीन, बारह तीन पंद्रह, एक हो गया कितना सोलह। चार गो संख्या है, चार से भाग लगा दीजिए, औसत हो गया चार। तो अगर चार गो विषम है तो औसत चार होता है। यहां पर दस गो विषम है तो औसत दस होगा। पैंतीस गो विषम संख्या का औसत कहे तो आपको पैंतीस होता। अगला सवाल, पांच क्रमागत संख्या का औसत एक सौ है तो सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या के वर्गों का अंतर। पांच क्रमागत संख्याओं का औसत एक सौ है, यानी एक सौ है बीच में, इसके बाद होगा दो गो, इसके बाद दो गो पहले, यानी यहां पर हो जाएगा निन्यानवे, निन्यानवे से पहले अंठानवे। अब कहता है पांच क्रमागत संख्या का औसत सौ है, ये सम विषम नहीं है, सीधे क्रमागत संख्या है, तो एक एक करके बढ़ेगा, या अगला एक सौ एक होगा, फिर एक सौ दो होगा। अब कहता है सवाल, सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या के वर्गों का औसत, वर्गों का अंतर कितना होगा? सबसे छोटी या सबसे बड़ी के वर्गों का अंतर, एक सौ दो के वर्ग करिए और अंठानवे के वर्ग करिए, इसका अंतर करिए। इसका मतलब ए प्लस बी यानी हो जाएगा दो सौ, ए माइनस बी यानी चार, यानी चार दूना हो जाएगा आठ सौ, इनके वर्गों का अंतर होगा आठ सौ, यानी आंसर हो गया ऑप्शन ए। वाह, आ रहा है बात समझ में? तो आइए लास्ट सवाल का जवाब दीजिए कि प्रथम आठ विषम प्राकृतिक संख्या का माध्य कितना होगा? प्रथम आठ गो विषम संख्या, प्रथम आठ गो विषम प्राकृतिक संख्या का माध्य बोले या औसत बोले आठ ही होगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर इसमें यह कह देता कि प्रथम प्रथम सोलह चाहे एक सौ इकसठ सम संख्या का एवरेज क्या होगा, प्रथम एक सौ इकसठ गो सम संख्या, इसका एवरेज क्या होगा? तो आपका जो एवरेज होता ना, वो एवरेज होता बस एक सौ इकसठ में प्लस वन यानी एक सौ बासठ। इस बात को कैसे जाने? ऐसे जानिए। मान लीजिए दो है, चार है, छह है, आठ है। कहा कि प्रथम चार सम संख्या, प्रथम चार, चार सम संख्या, सम संख्या का एवरेज क्या होगा? प्रथम चार सम संख्या का एवरेज क्या होगा? तो प्रथम चार गो का नौ होगा, आठ प्लस एक यानी नौ होगा। कैसे हुआ इसको समझिए, जोड़िए, आठ छह चौदह चार अठारह दो कितना हुआ बीस।
अच्छा सॉरी नौ नहीं बोलना है ना, हमें कहा गया कि प्रथम चार, तो चार एवरेज जो होगा, एवरेज जो होगा यानी एन रहेगा तो एन प्लस वन और चार रहेगा तो चार प्लस वन, चार आए कितना होगा? पांच, पांच होगा। यानी आप यहां पर देख लीजिए आठ छह चौदह चार अठारह दो बीस, जोड़कर बीस हुआ, कितनी संख्या है? चार संख्या, तो एवरेज क्या आएगा? पांच आएगा। तो अगर प्रथम चार गो सम संख्या तो चार में एक जोड़ लीजिए पांच, एक सौ इकसठ सम संख्या एक जोड़ दीजिए एक सौ बासठ इसका औसत होगा। लेकिन विषम संख्या जितना है उतना ही उसका औसत होगा। कह देगा कि प्रथम 45 गो विषम संख्या का औसत क्या होगा तो 45 होगा। प्रथम 50 गो विषम संख्या का औसत कितना होगा तो 50 ही होगा। चलिए इस वीडियो को यहीं तक रहने देते हैं, आगे की टाइप देखेंगे आप दूसरे पार्ट में। बहुत बहुत धन्यवाद।